नमस्कार दोस्तों आज इस वीडियो निर्मान प्रशिक्षन श्रंखला के माध्यम से हम ये सीखेंगे और जानेंगे कि अपने किरदार और विशय को फ्रेम में रखते हुए एक अच्छे शॉट को बनाने के लिए हमें किन-किन चीजों और बातों का ध्यान रखना होता है साथ ही साथ इस वीडियो में इस्तेमाल किये गए उदाहरन हमें एक अच्छा शॉट बनाने में मदद करेंगे सर के उपर परियाप्त मात्रा में जगय कोई भी शॉट लेते हुए हमें ये ध्यान रखना होता है कि फ्रेम में विशय और केरदार के सर के उपर परियाप्त मात्रा में जगय हो अगर ऐसा नहीं होगा तो शॉट खराब दिखेगा क्योंकी षफन करने से उसमें कुछ रओ नहीं लगता है। शॉट भाइयाद अब लो जो खतम हो जाता नहीं कुछ भी नहीं सोधन करने से इसमें कितानू नहीं लिगता है, कोई रओ तैगून नहीं में लगता है। किरदार के देखने वाली तरफ परियाप्त मात्रा में जगह कोई भी शौट लेते हुए हमें ये ध्यान रखना होता है कि किरदार या विशय जिस तरफ देख रहा हो उस तरफ परियाप्त मात्रा में जगह देनी चाहिए अगर करदार सीधा कैमरा में नहीं देख रहा है या फ्रेम से बाहर देख रहा है तो जिस तरफ वो देख रहा है उस तरफ परियाप्त मात्रा में जगह दें निमास्तर के परियोग करें से फसल भी अच्छा होई और पउधा भी स्वस्त रहत चलते हैं अब रसानी खादना परियोग करके निमास्तर के परियोग करो किरदार या विशय के चलने वाली तरफ परियाप्त मात्रा में जगह जब भी हमारा किरदार या विशय चल रहा होता है तो जिस तरफ वो चल रहा होता है हमें उस तरफ परियाप्त मात्रा में जगह देनी चाहिए एक तिहाई वाला नियम हमेशा शौट लेते हुए हमें अपने किरदार या विशय को फ्रेम के एक तिहाई वाले हिस्से में रखना चाहिए जैसे इस समय मैं हूँ ऐसा करने से हम अपने शौट को और ज़्यादा सुन्दर और दर्शनीय बना सकते हैं एक तिहाई वाले नियम का पालन करने से हम अपने किरदार को फ्रेम के बीच में न रखते हुए भी सुन्दर दिखा सकते हैं जीवका में जूले से लोग गरीब लोग लेहे ता लोग कॉमरेट मीले है तो लोग है मसलोग कमाये तो खायो लेला खादूरू पया माना सुझ जामा कैला अबाहर लेवे सो सुधे बरते बरते आदमी तबाही भेल लहे विका जाए गरीब लोग हम उनका खाता बैंक में खुल वाए फिर खाता बैंक में जब खुला उनका तो फिर संस्ता दोवारा जीवका दोवारा उन्हें पचास हजार का ICF लॉन दिया गया बैक ग्राउंड पर ध्यान देते हुए शॉट लें जब कभी भी शॉट लें तो ये ध्यान रखें कि आपके किरदार या विशय के पीछे क्या है याद रखें आपके किरदार या विशय के पीछे कोई ऐसी चीज नहीं होनी चाहिए जिससे दर्शकों का ध्यान बटे और उनका ध्यान हमारे विशय या किरदार से हट जाए एक अच्छा बैक्ग्राउंड होने से शौट और अच्छा हो जाता है देखिए दीदी बीज को सोधन करके इसलिए लगाना चाहिए कि उसका जड़ मजबूत हो और फसल अच्छा हो तो आपने इस वीडियो में देखा और सीखा कि एक अच्छा शौट लेते हुए किन-किन बातों और चीजों का ध्यान रखना चाहिए इस वीडियो में दिये गए उदाहरन आपको समझाने के लिए हैं फिल्म बनाते हुए वीडियो में सिखाई गई बातों का ध्यान रखें याद रखिए एक अच्छा शौट आपके वीडियो को आपकी कहनी को ज्यादा सुन्दर और दर्शनिये बनाता है नमस्कार अच्छा शौट आपके वीडियो में सिखाई बनाता है अच्छा शौट आपके वीडियो में सिखाई बनाता है